तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिना न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg the mobile game के वीडियो में। अब देखो यार, जहां तक मेरे को पता है एक नया अपडेट आ चुका है और नए अपडेट के साथ क्या आता है आपको अच्छे से पता होना चाहिए। नया अपडेट is equal to नए गलत सीन, तो इसमें भी वही सीन होने वाले हैं। अब देखो मैं हूं एक सस्ता प्लेयर, ये एस एल आर मिनी चौदह यार ऐसी गनें बिल्कुल ना चलाई जाती। खैर एक यही गन मिली होती है तो यार मजबूरी में क्या क्या करना पड़ता है। तो एक बंदे को नॉक कर देता हूं और उसे पेलने सीधा यहां पहुंच जाता हूं। अब इस बेचारे को कोई भी कोई भी उम्मीद नहीं होती कि यार ये बच पाएगा जिंदगी में। मतलब नोक होके बंदा बस नीचे जाता है और वहीं पे इंतजार करता है अपनी पेटी बनने का।
आ गया बंदे।
और न जाने क्यों अभी तक मेरे पास सिर्फ ये एस एल आर ही पड़ी है। खैर इसी सस्ती गन से, वैसे गन तगड़ी है यार, मैं मैं चलाता सस्ती तरीके से हूँ। खैर इस गन से मैं एक और बंदे को नॉक कर देता हूँ, इधर पे आता हूँ। देखो इस पे जीने की आस होती है, लेकिन इसे बचाने के लिए कद्दू कोई नहीं आता तब तक जब तक इसकी पेटी न बन जाए, क्योंकि इसकी पेटी बनाते ही मुझे जोर से फुटी स्टेप आने लगते हैं और तीन चार बंदे कौन सी टीम के न जाने इधर पे पहुंच जाते हैं। वैसे जहां तक मेरे को पता है ये टीम कोई और ही टीम होती है, क्योंकि ये तीनों के तीनों बंदे चौड़ में आते हैं और तीनों नॉक होते हैं, और इनका चौथा बंदा किधर गत्ते फूकने गया है यार वो इन्हीं को पता होगा। खैर एक आखिरी बंदा बाकी है जो नॉक हुआ हुआ पड़ा है यहाँ पे। और ये होती है जीने की असली चाहत। इसे न जाने कहां पे नॉक किया था और कहां पे घिसटते हुए आ गया ये। खैर उसको भी पकड़ के पेटी बना देते हैं और मैं बस एक ही चीज ढूंढ रहा होता हूं, एक अपडेट के साथ एक नई पता नहीं स्कोप वगैरह पेला है pubg ने, कनाटेड साइट। यार मजा टाइप आ जाएगा बस इस्तेमाल में मिल जाए, लेकिन जितना ढूंढ लो यार मिलने का नाम ही नहीं ले रही है। खैर कर्नाटक साइड तो मिलता रहेगा यार, पहले किल बटोर लूं, क्योंकि देखो जैसे जैसे सीजन खत्म होने को आता है ना, बंदे इतनी तेजी से ठिल जाते हैं कि क्या ही बताऊं। सिर्फ गिने चुने बंदे मिलते हैं, इसलिए हर जगह दुगनी तेजी से अंधा रस करना पड़ता है, नहीं तो बन गया गेम प्ले।
चल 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 यार।
और जिस जोश से वो पीले कपड़े वाला बंदा यार भग के जा रहा था ना, मैं समझ गया यहाँ पे दो ढाई टीम के बंदे आपस में लड़ रहे हैं, तो मैं भी पहुँच जाता हूँ। और इधर पे पहुँचते यार सबसे पहला काम मैं जो करता हूँ वो होता है किलो की चोरी, वो भी दो दो बंदों की। बहुत गाली पड़ी होगी मेरे को आज। अब देखो जहाँ तक मेरे को पता है मेरा नेट बाहर को आ गया, ठीक है। एक तो मैंने डेढ़ आईक्यू दिमाग लगा के ऐसा अंधा नेट फेंका, मुझे लगा अंदर गया होगा, लेकिन नेट बाहर को आ जाता है। खैर नेट के साथ साथ हमारे ये भाई भी भगते हुए बाहर की तरफ आते हैं। सही है यार, मतलब नेट से तो वो ऐसे भी नहीं ठिलने वाला था, भाई खुद बाहर आ गया। और इससे अब पूछताछ की जाती है कि आखिरी बंदा किधर है।
ओ भाई हेलो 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 भाई कैसे हो? कैसे हो? कैसा हो? पूजा किया जाए नहीं यार तेरे पे। कैसे है? क्या हाल चाल?
अब यार या तो मैं बहुत ही ज्यादा बेवकूफ हूं कि यार अपने टीममेट्स के अगल बगल रह के खेलता हूं। एक बंदा यहां वेयरहाउस में पड़ा है, इसका दूसरा टीममेट आगे वाले घरों पे पहुंचा पड़ा है। घरों पे भी नहीं यार, वो तो मेरे ख्याल से आगे वाले वेयरहाउस पहुंचा था। खतरनाक यार, मतलब कुछ भी चलता है इस गेम में। खैर जो भी हो, उसके बाद मेरे हिसाब से जॉर्ज खाली हो चुका होता है, तो मैं क्या करता हूँ, भगते हुए यहाँ से निकलने की कोशिश में होता हूँ। अब देखो वो कनाटेड साइट मेरे को कद्दू भी नहीं मिली है, सारी पेटियां लूट ली, लेकिन फिर ये होता है यहाँ पे।
ओ क्या स्थिति है? इस सिटी से आए हैं वो गाड़ी आई अपनी। हाँ।
और यहाँ जैसे ही मैं सोचता हूं कि यार आखिरकार जाके जॉर्ज खाली हो गया, गाड़ी में चार बंदे भर के गाड़ी को यहाँ पे पहुँच जाते हैं। और आते ही सबसे पहली चीज ये क्या करते हैं, मेरे ख्याल से एक बोट की पेटी बनाते हैं। अब देखो यार, आँखों के सामने बोट की पेटी बनाई गई, अत्याचार चला बोट पे, कैसे छोड़ा जा सकता है इन्हें। तो मैं इन्हें पेलने के लिए इस साइड को आता हूं
चल चल।
और इधर आते ही मैं एक बंदे को पकड़ लेता हूं और उसी के पीछे एक और बंदा बैठा है।
अब देखो यार, मेरे को नहीं पता क्यों, लेकिन जब भी मेरे अलावा कोई और एम सात छह दो पटकाता है तो उस गन की आवाज सौ गुना ज्यादा आती है रिकॉर्डिंग में। पता नहीं क्या इसी ने यहाँ पे। और यहाँ पे यार मैं सही में निकल के भगने वाला था झोट से, तब तक ये लोग आ जाते हैं और मेरे को चार किल ज्यादा देके निकल लेते हैं यहाँ से लॉबी में। और चार किल के साथ साथ ये एक और बढ़िया चीज देते हैं, समझ गए होगे आप, कनेक्टेड साइट मिल जाती है तुम्हारे भाई को। अब देखो इस साइट को इस्तेमाल करने में क्या सीन होंगे वो बहुत ही जल्द होने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम दैट पैड बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और ई स्पोर्ट्स वगैरह पे भी बेट बुट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी होते हैं, तो आप मिनी गेम्स खेल के भी पैसे कमा सकते हो। साथ ही साथ आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और जीते हुए पैसे विड्रॉ करना भी बिल्कुल हलवा यार, मतलब पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, न जाने क्या क्या इसमें आप कहीं से भी पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज का शौक है आप इस ऐप को जरूर ट्राई करो, इसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और मैं बंदे ढूंढते ढूंढते स्कूल पे पहुंच जाता हूं। अब कैसे ना पहुंचता यार, दबा के दबा के गोलियां चला रहे होते हैं ये लोग। तो सीन क्या होता है, यहाँ स्कूल पे एक squad बैठी पड़ी है और आगे वो जो बड़े बड़े घर हैं वहां पे भी एक squad बैठी पड़ी है। अब मैं ऊपर तो चौड़ में आ जाता हूँ, लेकिन यहाँ पे आके समझ नहीं आ रहा होता कि यार करूँ क्या। तो मैं एक नेट करता हूँ, जो कि करना ना करना एक बराबर है। तो आगे ही रस करते हैं सीधा।
आया नॉक किया नॉक किया तुझे। आ रहा है बंदा गाड़ी लेके। तूने एक और को नॉक किया क्या?
अब मैं लड़ाई इन बंदों से कर रहा हूं जो स्कूल पे बैठे पड़े हैं, लेकिन वो बड़े घर वाले बंदे मेरे को ही पेल रहे हैं। अब देखो कनाटेड साइट मैंने बहुत कम इस्तेमाल की है, इसलिए एम कैसा होता है इससे मेरे को ठीक से नहीं पता। लेकिन यार ये जो स्कोप टेढ़ा मेढ़ा करके खोलता है ना, सही बता रहा हूं, बिल्कुल मजा टाइप आ जाता है, एक अलग फीलिंग टाइप आती है।
शॉर्ट से।
और आखिरकार जाके मैं उन बंदों से बदला ले सकता हूँ यार, जो बिना फालतू में मेरी पेटी बनाने में तुले थे। मैं अंदर लड़ाई कर रहा हूँ यार, दूर से न जाने कौन गोलियाँ पटकाया जा रहा है। खैर यहाँ स्कूल पे तीन बंदे बैठे पड़े होते, तीनों की पेटी बन जाती है। अब दूर के बंदों को देखता हूँ मैं।
ओ सिक्स एक्स मिला है ले ले। कैसे इसमें?
और मैं सही बता रहा हूँ यार, भलाई का जमाना बिल्कुल जा चुका है। हर बार जब भी मैं किसी और टीम से लड़ रहा हूं, कोई और टीम वाला मेरे को पेल रहा है। अब यहां पे मैं स्कूल के घर वाले बंदों से लड़ रहा होता हूं, इतने में ही न जाने कहां से रुजोक की तरफ से गोलियां पड़ती है। बहुत ही बढ़िया।
ये है कहाँ पर?
और आखिरकार जाके ये बड़े घर वाले बंदे इधर उधर करना चालू करते हैं। अब देखो जब ये इधर उधर कर रहे हैं यार, मेरे को बस एक मौका चाहिए एक बंदे को नॉक करने का।
यार।
अब जब दोनों टीम मेरे को पेलने में लगी है तो मैंने सोचा यार मैं भी दोनों टीमों को पेलता हूं। लेफ्ट में एक बंदा नॉक करता हूं और इतने में ही एक बंदा सामने आ जाता है। और अब उस अकेले बंदे की वजह से जो यार पीक करके पूरे चौड़ में स्प्रे दे रहा था, पूरी टीम को दिक्कत होगी अब।
ओके।
और उस अकेले बंदे के चलते यार ये तीन बंदों की पूरी टीम ठिल जाती है। सीन क्या होता है, वो घर पे नॉक होता है, उसे रिवाइव देने एक बंदा भगते हुए जाता है, उसे मैं रास्ते में पकड़ लेता हूं। और उसके बाद हमारे भाई ये टूटी फूटी दीवार के पीछे होते हैं, भाई का सरसुर दिख रहा होता है, मैं गोलियां पेलता हूं और उसकी भी बेटी बन जाती है। खैर दो टीम का यहाँ पर निपटारा हो चुका है, लेकिन एक टीम अभी भी बाकी है जो उधर पहाड़ों की साइड खड़ी थी और वो लोग अभी तक वहीं पे खड़े होते हैं।
वो रहा वहाँ पर चमका रहा वहाँ चमका रहा।
और यार थोड़ा टाइम अच्छा किया गया, मैं फिर से बॉटो वाली हरकत करने लगता हूं। उस बंदे को अंधा डैमेज दिया, लेकिन यार वो नॉक बिल्कुल भी नहीं हुआ। खैर डैमेज से ये फायदा होता है कि यार वो थोड़ी देर हील करने बैठेगा और उतने में मैं एक गाड़ी चोरी करता हूं और रोचो की पहाड़ी पे जाता हूं, क्योंकि अगर वहां पे सीधा गया और चार बंदे हुए तो पेटी भी बन सकती है। वैसे यही जो मैंने अभी बोला यार, यही सीन मैं करने वाला हूं बहुत जल्द, लेकिन तब तक यहां से गोलियां पेलूंगा।
अब वो लोग यार बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं, अपनी ही चौड़ में बिल्कुल ओपन में रुक के न जाने किस पे गोलियां पेले जा रहे हैं। तो उसको मैं नोक कर देता हूँ, उसके बाद मैं इस घर की तरफ बढ़ता हूँ। मैं सोचता हूँ यार घर के छत पे चढ़ूंगा, मस्त पेटी बनाऊंगा, लेकिन जब तक मैं घर पे पहुंचता हूँ यार वो लोग वहां से कल्टी हो चुके होते हैं। अब अगर आपको याद होगा मैंने बोला था इनके मुंह के सामने गाड़ी रोकूंगा तो यार दिक्कत हो सकती है अगर ये चार बंदे हुए। तो सीन क्या होता है, ये होते चार ही बंदे हैं और मैं ठीक वही करने वाला हूं जिसकी वजह से दिक्कत बढ़ जाएगी। हाँ, इन्हीं के बगल में गाड़ी रोकेंगे अब। और इस पहाड़ी के ऊपर इनकी पूरी टोली बैठी पड़ी है। तो मैं क्या करता हूं, इधर पे गाड़ी रोकता हूं और बस कोशिश करता हूं कि कोई नोक हो जाए। अब नोक मैं पक्का कर सकता था किसी बंदे को, लेकिन यार अपना स्प्रे ही सस्ता है, क्या ही करें।
एक पूरा लेफ्ट है तेरे बीच में
खैर आखिरकार जाके तुक्के तुक्कों में मेरा स्प्रे लग जाता है और दो बंदे गिर जाते हैं। अब देखो दो नौके यार, रस तो करना ही पड़ेगा, तो मैं गाड़ी लेके चल देता हूं और यहीं पे यार दिक्कतें और बढ़ जाती हैं।
ये यहाँ पर सांप बना है। यहाँ पर अबे यहाँ पर नॉक है यहाँ पर नॉक है। दो नॉक है क्या?
यहाँ पे चौड़ चौड़ में मैं रस तो कर देता हूँ गाड़ी लेके, लेकिन दो सांप आजू बाजू लेटे पड़े होते हैं और एक सांप पे तो यार ग्रोजा पड़ी होती है। वो इतना जोश में आ गया था कि भाई सांप खड़ा हो जाता है। खैर उसको तो पकड़ के पेटी बना दी, अब बस एक ही सांप बाकी है। और यार ये नया वाला साइट प्लस, इसके ऊपर अगर आप पीक दबा दो भैया तांबे पे सुहागा हो जाता है। अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया तो यार करके देखना भाई, ये चीज, ये चीज बहुत खतरनाक है। कुछ तो ढंग का आया इस अपडेट में। लेकिन देखो आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, नया अपडेट आया हो और गलत सीन ना हो, ऐसा जिंदगी में ना आज तक कभी हुआ है। और यार इस बार कैसे हो सकता है? तो हाँ, इसी मैच में आगे जाके बहुत ही गलत सीन बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाले हैं।
ले भाई। बोला था ओपन में ब्रो बोला था ओपन में।
और चौड़ चौड़ में मैं ओपन में गाड़ी लेके ए डब्ल्यू एम पटका रहा था। तो सीन क्या होता है, मैं किसी और बंदे के पटकाता हूँ और मेरे टीममेट के कोई और पटका देता है। अब हमारे भाई की सीधा पेटी बन चुकी है और गाड़ी की ऐसी तैसी हो चुकी है। अब यहाँ से बस बच के भगना होगा कैसे भी। अब एक बंदे को दे दिया गलती से हेडशॉट और दूसरा भाई भगते हुए रिवाइव देने पहुँच चुका है। तो वो भगता है और मैं भी भग लेता हूँ, क्योंकि यार वो तो नोक रिवाइव चलता रहेगा, लेकिन अगर मैं नोक हो गया ना, मैं नॉक हूँगा ही नहीं कभी, सीधा पेटी बनेगी मेरी। तो मैं वहाँ से जल्दी से कल्टी हो जाता हूँ और आगे जाके ये बग्गी उठानी पड़ती है। और इसी बग्गी को लेके यार एक गलत सीन बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाला होता है। तो देखो यार बंदे ठीक ठाक अलाइव होते हैं, मैं सोचता हूँ कि यार जैसे तैसे करके तीस किल खींच लूँ, तो मैं अंधा गाड़ी भगा रहा होता हूँ।
तो ओपन में मत ले फाइट ओपन में मत ले फाइट।
और यार मैं सोच रहा था पहले सेफ खेलता हूँ थोड़ा, लेकिन ये गोलियों की आवाज़ सुन के ना सही में यार रुका नहीं गया। तो मैं गाड़ी फिर से उठाता हूँ और इधर उधर भगाने लगता हूँ।
Never trust. भाई तेरे पे है जोन देख ले देख कैसे लगाना है। उनके मुँह पे जा रहा है तू वहीं पे तो है। टीममेट कर दिया वो आ गया उड़ गया वो अब उड़ गया वो।
अब जब मैं गाड़ी लेके ऊपर जाता हूँ, दो बंदे लेटे पड़े होते हैं, तो मैं एक को गाड़ी से कुचल देता हूँ, लेकिन जैसे ही मैं दोबारा जा रहा हूँ तो यार दूसरा वाला सांप उठ के खड़ा हो जाता है। तो मैं यहाँ पे गाड़ी रोक देता हूँ और इधर गाड़ी रोकने के बाद मेरी चार गुना ज़्यादा फटने लगती है, क्योंकि यार दो ऊपर सांप बने होंगे, क्या पता चार नीचे सांप बने हो। तो मैं फिर से गाड़ी उठाता हूँ।
ओ भाई जी जी है। नॉक ही नहीं हुआ ब्रो।
और यार अब मैं जानना चाहूंगा कि ये क्या है और ये क्यों है। सांप बना पड़ा है बंदा, मैं गाड़ी बीचों बीच से ले जाता हूं उसके, वो बंदा घिसड़ते हुए आता है मेरी बग्गी के नीचे, घिसड़ते हुए, ऐसा भी नहीं कि यार नीचे से गुजर के चल दिया, नहीं भाई, घिसाड़ते हुए मैं उसे आगे तक लाता हूं, उसके बावजूद वो बंदा ठिलके नहीं देता। बहुत ही बढ़िया pubg यार। मैं पता है क्या, मेरे को पता है ये लोग कभी सही नहीं करने वाले इसे, मैं बस हाथी का इंतजार कर रहा हूं, क्योंकि यार pubg यही चीजों में माहिर है। हाथी डाल देगा, कभी चिड़िया डाल देगा।
ये रहा भाई। भाई नहीं बे।
और इसे कहते हैं ना तो भैया हम जीतेंगे ना ही तुम्हें जीतने देंगे। वो बंदा उठता है, सांप बनने से उठ जाता है आखिरकार, लेकिन भाई जी बगल में कूदने की बजाय गोलियां पेलते हैं। अब मैं ठिल जाता हूं और वो बंदा गाड़ी के नीचे आ जाता है। अब क्या ही कर सकते हैं। अब अगर आप एक सेकंड के लिए थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगा के, ये चीज़ मैं बहुत ही कम करता हूँ, लेकिन यार pubg ने मेरे को सोचने पे मजबूर कर दिया है। अब देखो, अगर जो बंदा बग्गी के नीचे आया था वो सीधा ठिल जाता, वो घिसटते हुए जिंदा ना रहता, तो ना ही मैं उस घर पे गाड़ी रोकता, ना ही मैं वो बड़ी सस्ती वाली गाड़ी लेता और ना ही मैं इस कदर ठिलता। अब क्या ही कर सकते हैं। खैर जो भी यार pubg सही है यार, बढ़िया अपडेट यार, बस हाथी का इंतजार है मुझे, हाथी डाल दो मेरी जिंदगी सफल हो जाएगी। क्योंकि देखो बंदे गाड़ी के नीचे आए, ट्रक के नीचे आए, बंदे नेट के नीचे आ जाएं, बंदे ना ठिले मेरे को कोई दिक्कत नहीं है यार, बस हाथी डाल के दे दो, सफल हो जाएगी मेरी जिंदगी। खैर आज के बहानों में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये ऐसे बंदे के लिए जो घिसटते हुए भी नहीं ठिलता, इसके लिए लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, क्योंकि तुम्हारे भाई के साथ ऐसे गलत सीन डेली होते रहते हैं और मैं मजाक भी नहीं कर रहा। तो आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और सही है यार, कर्नाटक साइट सही है, मतलब कुछ तो बढ़िया है अपडेट में, सब कुछ खराब नहीं है। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।